महमारी से अनूठा बचाओ एक समय साही बाबा ने लगभग दो सत्ता से खाना पीना छोड़ दिया था लोग उनसे कारण पुछते तो वह केवल अपनी दाए हाथ की तरजनी उंगली उठा कर अपनी बड़ी बड़ी आखे से लाकर आकाश की और देखने लगते थे से इतना ही निकलता महाकाल का मुख अब खुल चुका है सब कुछ उसके मुख में समार जाएगा कोई भी नहीं बचेगा एक एक करके सब चले जाएंगे साही बाबा के मुख से निकलते इन शब्दों को सुनकर लोग मारे भय के बोरी तरह से काप उठते वे बाबा से पूचते लेकिन वे मौन हो जाते उनकी कापते हुई अंगुली अकाश की और उठती और वे लंबी सास लेकर फटी फटी आँखों से आकाश की और बस देखते रहे जाया करते थे गाओं का वातावरन सेहमा सेहमा सा रहने लगा था प्रतियक प्रस्थपतिवार को साईं बाबा की शोभा यात्रा बड़ी धूमधाम से निकलती थी लेकिन ना जाने क्यों लोगों के मन किसी अनिष्ट की अशंका से अशंकित हो उथे थे बाबा की इन बातों को सुनकर यदि किसी को सबसे ज़ादा खुशी हुई तो वह पंडिची थे वह इस बात को अच्छी तरह से जानते थे कि साईं बाबा जो भी कुछ कहते हैं वह सच होता है उनकी भविश्यवानी जूटी नहीं हो सकती भविश्य में होने वाली घटनाओं को ने शायद पहले ही जान लेते थे अकार, बार, महमारी ऐसी देवी आपदाएं हैं चो गाउं गाउं पूरी तरह से बरबाद करके रख देती हैं इनका कोई लाज नहीं है गाउं के सब लोग गाउं छोड़ कर चले जाते हैं शायद ऐसा ही कोई संकत छिरडे में आने वाला है पन्डिची यह सोच सोच कर बहुत खुश हो रहे थे कि यदि महमारी पहली तो लोग उनके पास ही अपना इलाज कराने के लिए आएंगे जिससे उनको अच्छी खासे कमाई होगी जबकि सारा गाउं अनिष्ट की आशंका चिंता ग्रस था वर्शा रितू समाप्ध हो चकी थी बाढ़ आने की कोई संभावना ना थी अच्छी वारिश होने के कारण खेतों में फसले भी बहुत अच्छी हुई थी अकाल परने की भी संभावना नहीं थी यदि कोई आपदा आ सकती थी तो वहे थी केवल महा मारी यदि महा मारी फैली तो पंडिची का भागे खुल जाएगा जब से साहीं बाबा शिर्डी में आय थी पंडिची की आमदनी तो खटम सी हो गई थी साहीं बाबा की धुनी की बभूती असाध्य से असाध्य रोगों का समूल ही नाश कर देती थी इसी वज़े से पंडिची के पास रोगियों ने आना बिलकुल बंच सा कर दिया था फिर मंदिर में भी पूजा करने वालों की संख्या में दिन कते दिन कम होती चली जा रही थी केवल पांच साथ लोग ही ऐसे बचे थी जो पूजा करने के लिए सुभे शाम मंदिर आया करते थी इसके अलावर शाम के समय प्रिसाद के लालच में कुछ बच्चे थी मंदिर में कथे हो जाये करते थे इस सरे मंदिर से होने वाली आमदनी भी नाम मात्र ही रहे गई थी पुरोहिताई का धन्दा भी बस ले दे कर ही चल रहा था साइं भाबा के प्रवचनों को सुनकर लोगों में कथा सुनने की रूची भी जाती रही वर्षा अभी समय पर होती थी इसलिए समय पर वर्षा कराने के बहाने से प्रतेक वर्ष होने वाला यग्य भी होना बंद हो गया था भूत प्रेत ब्रह्म राक्षिस तो जैसे बाबा के गाउं में कदम रखते ही गाउं से पलायान कर गए थे काउं में अब किसी दी तरह का उत्पात नहीं होता था प्रतेक घर में सुक शान्ती का बसे रहा था आपस के लड़ाई जगरे भी अब बंद होने लग गए थे पंडित जी को जैसे कुछ काम ही नहीं मिल रहा था वे सारे तिन अपने घर में बेकार ही पड़े रहते थे घर में पड़े पड़े पंडित जी बहुत दुखी हो गए थे उनके सामने रोजी रोटी की समस्या खड़ी होने लगी थी साहीं बाबा बराबर चिंता में डूबे रहते थे एक तक आकाश की और देखते रहते थे किसी से कुछ भी ना बोलते थे तबी आसपास के दीस कोस के इलाके में हैजे की महमारी पैलने की खबर से शिर्डी गाउं में कोहराम मच गया हैजे की महमारी से लोग मरने लगे पहले कुछ उल्टियां होती, दर्थ होते और लोग मौत के मुँ में समा जाते जब तक लोग रोग को समझ पाते रोगी बिना दवादारों के ही भगवान के पास पहुत जाता था पंडित जी की सारी भागदोर व्यर्थ चली जाती थी आसपास के गाउं में हैजा पैलने की खबर सुनकर शिर्डी के लोग भी अत्यंत चिंतित हो उठे रहे सब इकठा होकर साई बाबा के पास पहुचे बाबा बाबा आसपास के गाउं में हैजा तेजी से पैर पतारता जा रहा है अब तो वह हमारे गाउं की सीमा की और भी बढ़ता आ रहा है कई ऐसा ना हो हमारा गाउं भी इस महमारी की लपेट में आ जाए शिशियों ने डर्दे डर्दे साइं बाबा से कहा साइं बाबा कई सब्ता से मौन थे उन्होंने खाना भी ना छोड रखा था सारे शिशिय और वाईजा मा उनसे मिन्निते कर करके हार गए थे लेकिन ना तो बाबा ने खाना खाया और ना ही किसी से कोई बातचीत की थी लोगों की इस पुकार को सुनकर साइं बाबा ने एक गहरी ठंडी सास छोड़ी और सिर अकाश की और पूर्वेतहक की भांती देखने लग गए मरज़ित में उपस्थित लोग भी उन लोगों के साथ साइं बाबा के चहरे को देखने लगे कि शायद बाबा इस महमारी से बचने का कोई उपाय बताएंगे साइं बाबा का चहरा एकदम कंभीर पड़ गया चिंता की लकीरे उनके सलोने मुकपर्स पष्ट रूप से नजर आ रही थी ऐसा लगता था कि जैसे बाबा स्रम किसी गहरी चिंता में है कुछ कर पाने में स्रम को अर्श मर्थ पा रही है अचानक साइं बाबा ने अपनी आँखे मून ली और बोले तुम लोग कल सुबह आना मैं सब बताऊंगा कहकर बाबा शान्त हो गए सब लोग बाबा की बाद सुनकर चुपचाप उटकर अपने अपने घरों की और चल दिये अगले दिन तौँ फट पे ही सब लोग द्वारी कमाई मस्जिद चाह पहुँचे देखा मस्जिद के दालान में बैठे हुए साई बाबा चक्के में जौँ पीस रहे थे और जौँ का आटा चक्की के चारों तरफ फैला हुआ था सब लोग चुपचाप खड़े साई बाबा को जौँ पीसते हुए देखते रहे लेकिन साई बाबा पूरी लगन के साथ जौँ पीसे जा रहे थे किसी की हिम्मत नहीं हो रहे थी कि उनसे पूछने का साहस जुटा सके कुछ तेर बाद एक भक्त में साहस जुटाया और आगे बढ़कर पूछा बाबा आप ये क्या कर रहे हो महमारी को भगाने की दवा बना रहा हूँ यह दवा है बाबा ने कहा हाँ यह दवा ही है इस आटे को एक कप्रे में भरकर ले जाओ और गाओं की सीमा में चारो और जहा जहा तक महमारी फैली है इसको छिड़काओ पर मात्मा ने चाहा तो इस काम की सीमा में हैजे का महामारी प्रवेश नहीं कर पाएगी तब शिश्यों ने एक जोली में सारा आटा भर लिया और साही बाबा की जैजैकार करते हुए गाउं की सीमा की और चल पड़े दो पहर तक गाउं की चारों और सीमा पर आटे से लकीत बना दी गई इस पर का साही बाबा दोरा पीसे गए आटे से सारा गाउं बान दिया गया साही बाबा की इस बात तो पंडिची को विश्वास ना हूपा रहा था कि हैजे जैसी महामारी का प्रकोप इस तरह से रुख सकता है हैजे का प्रकोप आसपास के गाउं में बड़ी तेजी के साथ बढ़ रहा था दस पाँच आदमी रोजाना मौत के मुँ में समाते चले चारों और हाहाकार मचा हुआ था साही बाबा की इस अनोखी दवा का समाचार आसपास के गाउं वो तक भी पहुँच किया लोग दवा मांगने के लिए द्वारी कमाई मर्जित आने लगे बाबा हमारे गाउं में भी हैजा फैला है हमारे उपर दया करके हमें भी दवा देने की किर्पा करें और भी लोग साही बाबा के पास पहुच कर बड़े ही दैनिये स्वर में कहने लगे हमें भी दवा दे दो बाबा हम पर भी अपनी दया करो हमारा तो सारा गाउं शम्शान बन गया है आरे तुम लोग इतना परिशान क्यों हो रहे हो जितनी दवा हैं आपस में बांट कर ले जाओ और गाउं की प्रतिये घर में छिड़क दो जो बीमार होगा ठीक हो जाएगा और यह महमारी तुम्हारे गाउं से भी भाग जाएगी बाबा ने उन्हें सांतवना देते हुए गाउं आपस की गाउं की लोग बाकी बची हुई दवा को बाट कर ले गए साहिं बाबा की चक्की के घर घर की अवास फिर मस्जित के गुम्मदों और मिनारों में गुण जायमान करने लगी दूर दूर के गाउं के लोगों की भारी भीड लग गई साहिं बाबा की दीव हुई दवा जिस काव में पहुँच जाती वहां हैजे की बिमारी का नामों निशान ही मिर चाता बिमार इस तरह से उतकर खड़े हो जाते मानवे बिमार तो पड़े ही नहीं हूँ दवा एकदम रामबार के समान अपना काम कर रही थी माहमारी गधे के सीन की तरह गायब होती जा रही थी साहिं बाबा की दवा की किर्पा से सैकरो घर उजड़ने से बच गए हर तरफ पर साहिं बाबा की जैजगार के स्वर्स ही सनाई पड़ रहे थी साइं बाबा की किर्पा से सबसे अधिक नुक्सान यदी किसी को हुआ तो वह थे पंडिच जी उनको कोई थी नहीं बोच रहा था महमारी फैली पर उनके दवा खानों में एक भी आदमी दवा लेने नहीं आया पंडिच जी साइं बाबा से बुरी तरह से जले भुने बैठे थे साइं बाबा उन्हें गाव में ऐसे खटक रहे थे जैसे आख में तिनका पंडिच जी दिन रात इस चिंता में गुल जा रहे थे किस तरह से साई बाबा को नीचा दिखाकर या शेड़ी से निकाल बगाया जाए पहे अपने मन में बराबर उनके लिए नेनी योजनाएं बनाए रहे थे पर उनकी सारी योजनाएं आमल में लाने पर असफल होकर रहे जाती थी